अभिमन्यु जी देखिए, क्लास जो है अभी जो PT के लिए चल रहा है वो MAINS के लिए सफिशिएंट नहीं है, टू बी वेरी फ्रैंक। देखिए PT में क्या होता है कि आपका सुपरफिशियल नॉलेज चेक किया जाता है, आपके सामने ऑप्शन में लिखा रहता है, लेकिन MAINS में आपको डेप्थ पे जाना पड़ेगा। आपको बोला जाएगा कि अगर आप डीपीएसपी पे ही आंसर लिखिए पॉलिटी का, तो आपको दो पेज आंसर लिखना है, तीन पेज आंसर लिखना है, तो आपको डीपीएसपी का पता होना चाहिए कि डीपीएसपी का पॉजिटिव क्या-क्या पॉइंट है, निगेटिव क्या-क्या पॉइंट है, किस-किस कमेटी का रिकमेंडेशन है। तो आप यहाँ पे अभी जो PT के लिए पढ़ रहे हैं सिर्फ डीपीएसपी पढ़ रहे हैं कि डीपीएसपी मैंने पढ़ लिया यहाँ या ये चीज़ है, लेकिन उसका क्या पॉजिटिव है, क्या निगेटिव है, क्या उसको क्यों लाया गया, क्या क्या उस पर विवा-, विवाद है, वो सब पढ़ना पड़ेगा साथ में उसके। तो उसके लिए MAINS के लिए आपको अलग से ध्यान देना पड़ेगा। MAINS के लिए देखिए जो टॉपिक आप पढ़ रहे हैं वो नॉलेज ठीक है, लेकिन उसके बाद आपको क्या उसका प्रो है, क्या कॉन्स है, क्या उसका एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, वो भी आपको जानना जरूरी होगा। किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे वो लाया गया था। अगर आर्ट एंड कल्चर की बात कर रहे हैं तो आर्ट एंड कल्चर में भी अगर पूछा जाता है क्वेश्चन तो ये पूछा जाएगा कि टोटल पूछा जाएगा कि ये आर्ट एंड कल्चर कहाँ से आया, बिहार में कहाँ कहाँ है, उसका क्या इंपैक्ट है, कहाँ। हाँ, MAINS के बाद हो जाएगा मधुरिमा जी। MAINS देखिए जो मुझे फील होता है कि सबसे टफ PT है, उससे आसान MAINS है, उससे आसान इंटरव्यू है। इंटरव्यू में आप कुछ भी नहीं पढ़ के जाइएगा तब भी आपका इंटरव्यू बहुत अच्छा हो जाता है। MAINS में क्या है कि आपको पता है कि सिंप्लीफाइड है, MAINS का सिलेबस बहुत आसान है कंपेयर टू PT। MAINS का सिलेबस बहुत आसान है और MAINS में आपको एक क्या कहते हैं स्पेस दिया जाता है कि टू द पॉइंट आपको नहीं पता है तब भी आप घुमा फिरा के आंसर लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ टू द पॉइंट वही चीज पूछा जाएगा। अब एग्जाम्पल के तौर पे हिस्ट्री में पूछा जाएगा कि गांधी जी ने पहला कौन सा कांग्रेस का अधिवेशन किया था। अगर आपको नहीं पता है कौन सा कांग्रेस का अधिवेशन किया था तो आप खत्म। और वहां MAINS में क्या क्वेश्चन आएगा, गांधी जी का कांग्रेस में क्या क्या योगदान है, तो आपको जो जो योगदान है वो सब बता सकते हैं, समझ रहे हैं ना। तो ये अंतर है। PT में टू द पॉइंट पूछा जाएगा, वो पर्टिकुलर पॉइंट आपको पता है। अब जैसे एक और आसान उदाहरण देकर बताता हूं कि अब पूछा।